जय हिंद दोस्तों, आर्मी ऑर्डिनेंस को जो AOC की जो नई वैकेंसी आई हुई है आपकी फायरमैन और ट्रेडमैन की, इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो शुरू हो चुके हैं। इस वीडियो में आपको step by step complete online form है वो फिलअप करने का प्रोसेस दिखाऊंगा, कैसे अपना ऑनलाइन फॉर्म आपको फिलअप करना है बिना किसी गलती के। इसके लिए ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको रजिस्ट्रेशन से लेकर प्रिंट तक का कंप्लीट प्रोसेस दिखाऊंगा, स्टेप बाय स्टेप कैसे अपने अपना ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना है। सिर्फ आपसे रिक्वेस्ट, आप वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये आर्मी ऑर्डिनेंस की मैंने ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर रखी है, इसका डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, आर्मी ऑर्डिनेंस की ओर से वैकेंसी है आपकी, फायरमैन और ट्रेडमैन की वैकेंसी है। सैलरी आपको जो है वो अच्छी सैलरी मिलेगी। जो इसकी लास्ट डेट है वो छब्बीस फरवरी दो हज़ार तेईस लास्ट डेट रखी गई है। छब्बीस पहले छब्बीस फरवरी दो हज़ार तेईस से पहले सभी को अप्लाई कर लेना है। ऑनलाइन तरीके से आपने अप्लाई करना है, जिसका मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाऊंगा। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो किसी भी कैटेगरी की कोई फ़ीस नहीं है, ऑल कैटेगरी की नो फीस है। जो ऑनलाइन फॉर्म है छः फरवरी से शुरू हो चुके हैं दोनों पोस्ट के, और छब्बीस फरवरी दो हज़ार तेईस इसकी लास्ट डेट रखी गई है। एज की बात करें तो फायरमैन की जो पोस्ट और ट्रेडमैन की जो पोस्ट है अठारह से पच्चीस साल आपकी एज हो इसमें रखी गई है। ट्रेडमैन की पोस्ट के लिए बारह सौ उनचास पोस्ट है, फायरमैन के लिए पाँच सौ चौवालीस वैकेंसी है। दोनों के लिए आपने सिंपल टेंथ क्लास पास कर रखी है तो आप इनके दोनों पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इसमें आपका पीटी पीएमटी होगा, रिटन एग्जाम होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल, उसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन होगा इसमें। अब मैं आपको अप्लाई ऑनलाइन करके दिखा देता हूँ। देखिए, जैसे ही आप वेबसाइट पर विजिट करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको देखिए, यहाँ पर आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन पर आपको क्लिक करना होगा। इस पर जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ से क्रिएट न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना अकाउंट पर। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको अपना टाइटल और डाल देना है, मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अपना फर्स्ट नेम डाल देंगे, मिडिल नेम है तो डाल देंगे, नहीं तो आप इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं। उसके बाद अपना लास्ट नेम डाल देंगे आप। उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है आपको, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पर डाल देंगे आप। उसके बाद अपने फादर का नाम डालना आपको। उसके बाद अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे, मेल फीमेल जो भी है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है, यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी डाल देनी है। उसके बाद अपना एक पासवर्ड आप बना लेंगे, जो भी आप पासवर्ड बनाना चाहते हैं। उसके बाद पासवर्ड को आप दोबारा से कंफर्म कर लेंगे। उसके बाद ये जो कैप्चा शो हो रहा है यहाँ पर डाल देना आपको, और रजिस्टर्ड लॉगिन पर आपको क्लिक कर देना होगा। देखिए, जैसे ही रजिस्टर्ड लॉगिन पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया गया है। ईमेल आईडी का यहाँ पर डाल देना है, मोबाइल नंबर का यहाँ पर डालना है। उसके बाद ये जो कैप्चा शो हो रहा है यहाँ पर डाल के आपको वेरीफाई ओटीपी पर आपको क्लिक करना होगा।
देखिए उसके बाद आपकी जो वेरिफिकेशन हो कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद आप ओके पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको देखिए लॉगिन करना होगा इसके लिए। उसके बाद देखिए आपको लॉगिन करना होगा, यहाँ पर अपनी लॉगिन आईडी डाल देंगे, पासवर्ड जो आपने बनाया वो डालना है, ये कैप्चा शो हो रहा है यहाँ पर डाल देंगे और लॉगिन पर आपको क्लिक करना होगा इसके लिए। देखिए जैसे ही लॉगिन करेंगे आपकी प्रोफाइल है वो ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको जो आपका नाम हो दिखा देगा। उसके बाद यहाँ पर डिटेल को आप अच्छे से वेरीफाई कर लेंगे, नहीं सभी डिटेल को यहाँ पर आप इन्हें वेरीफाई कर देंगे सभी डिटेल को। उसके बाद आप नीचे आना है आपको, यहाँ पर देखिए agree to continue fill up form पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर अपने पोस्ट और डाल देनी है जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, फायरमैन, ट्रेडमैन। जैसे कि मैंने फायरमैन की पोस्ट के लिए अप्लाई करना है। उसके बाद यहाँ पर अपनी कैटेगरी आप डाल देंगे, जो भी आपकी कैटेगरी लगती है, जनरल, एस सी, एस टी जो भी है अपने अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आएंगे, सिटीजन इंडियन रहेगा, क्वालिफिकेशन आपने टेंथ क्लास पास कर रखी है, एज रिलैक्सेशन चाहिए आपको यहाँ पर, तो यहाँ पर यस नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं आप। उसके बाद I agree पर आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद न्यू एप्लीकेशन फॉर्म पर आपको क्लिक करना होगा, तो आपका डाटा सेव हो चुका है। उसके बाद आपको पर्सनल डिटेल आपको दिखा देगा, जैसे आपका जो जो आपने डिटेल डाली है, आपका नाम, फादर नेम, उसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद अपना रीजन सेलेक्ट कर लेंगे। डालने के बाद यहाँ पर आप नीचे आएंगे, यहाँ पर आप देखिए मैरिड अनमैरिड जो भी अपने अकॉर्डिंग आप डाल देंगे। आइडेंटिफिकेशन मार्क्स यहाँ पर डाल देंगे, आपके शरीर पर कोई भी निशान है तो यहाँ पर उसकी डिटेल डाल देंगे। स्टेट है जो आपकी वो डालनी है, जो भी जिस भी स्टेट का आपका डोमिसाइल है वो डालना आपको यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना जो एड्रेस है वो डालना है, हाउस नंबर, विलेज, स्टेट यहाँ पर डाल देंगे आप, जो भी आपकी स्टेट लगती है तो आपको उससे भी डिटेल अच्छे से डालनी है। उसके बाद अपना डिस्ट्रिक्ट डाल देंगे जो भी लगता है। उसके बाद अपना पोस्ट ऑफिस डाल देंगे, पिन कोड नंबर डाल देंगे। अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ पर चेक बॉक्स पर आपको क्लिक करना होगा, तो आपका एड्रेस ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपकी जो कैटेगरी आपको दिखा देगा, जो भी आपने कैटेगरी डाल रखी है, ये सभी डिटेल डालने के बाद यहाँ पर आपको पहले ये सभी डिटेल आपको फिलअप करनी होगी। मैं फिलअप कर देता हूँ। देखिए जैसे सभी डिटेल डाल देते हैं आप, उसके बाद यहाँ पर आपको सेव के ऑप्शन दिया गया है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आपका डाटा सेव हो चुका है। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर अपना रोल नंबर डाल देंगे आप, स्कूल कॉलेज का नाम डाल दे रहे हैं। उसके बाद अपनी स्टेट डाल देंगे, जिस भी स्टेट से आपने टेंथ क्लास पास कर रखी है तो यहाँ पर आपको वो डाल देनी है। उसके बाद बोर्ड यूनिवर्सिटी यहाँ पर डाल देंगे, जो भी आपने, जैसे मैंने स्टेट बोर्ड से कर रखी है, किस ईयर आपने की हो यहाँ पर आपको फिलअप कर देना होगा, जो भी इस ईयर आपने की है। टोटल मार्क्स ऑप्टेक मार्क्स यहाँ पर डाल डाल सकते हैं। अगर आपकी जीपीजी में है तो यहाँ पर डिटेल डाल देंगे, अगर और भी कोई क्वालिफिकेशन तो डाल देंगे, नहीं तो आप इसे भी ब्लैंक छोड़ सकते हैं। जैसे फिलअप करते हैं उसके बाद यहाँ पर आपको देखिए ऑप्शन दिया गया है, पहले आपको ये सब फिलअप करना है। उसके बाद सेव के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद अदर डिटेल पर आपको क्लिक करना होगा।
जैसे सेव के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपका डाटा सेव हो चुका है। उसके बाद अदर डिटेल पर आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ से आपको जो आपका सर्टिफिकेट है, जैसे मैंने एस सी कैटेगरी से अप्लाई किया है तो एस सी कैटेगरी का डॉक्यूमेंट का सर्टिफिकेट है, इशू डेट अथॉरिटी डाल देंगे, स्टेट डाल देंगे, डिस्ट्रिक्ट डाल देंगे। यहाँ पर लाइव जो आपकी वैलिडिटी और लाइफ टाइम की है तो यहाँ पर ही कुछ मत फिलअप करना आपको। उसके बाद यहाँ पर आप एम्प्लॉय हैं तो यहाँ पर ये अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अपलोड पहले आपको जो है सेव डाटा क्लिक करना होगा। सेव डाटा करना आपको पहले ये डालने के बाद, उसके बाद यहाँ पर आपको अपलोड डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट पर आपको क्लिक करना होगा। इसके लिए देखिए जैसे ही अपलोड डॉक्यूमेंट पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करने हैं। जैसे कि पहले आप फोटो अपलोड करेंगे, इसका साइज है दस से पच्चीस के बी रखा गया है। उसके बाद सिग्नेचर अपलोड करेंगे, दस से पच्चीस के बी इसका साइज है। उसके बाद यहाँ पर अपना आईडी, जो भी अपनी आईडी देना चाहते हैं, जैसे मैंने आधार कार्ड ही फिलअप कर दिया, आधार कार्ड का नंबर आपको डालना है, उसका साइज है यहाँ पर तीस से पचास के बी रखा गया है। कास्ट का सर्टिफिकेट आपका तीस से पचास के बी का साइज़ है, यहाँ पर अपलोड करना है। इस सभी डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद यहाँ पर आपको सेव पर क्लिक करना है और डिक्लेरेशन पर आपको क्लिक करना होगा। इसके लिए देखिए जैसे ही सेव करेंगे तो आपका डाटा सेव हो चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए जो आपको ये ऑप्शन दिया गया है डिक्लेरेशन का, इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको एग्जाम सेंटर डालने होंगे, जो भी एग्जाम सेंटर लेना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग। यहाँ पर आपको एग्जाम सेंटर हो डालने हैं, जो भी एग्जाम सेंटर सेंटर हो लेना चाहते हैं पहले आपको एग्जाम सेंटर डालने हैं। यहाँ पर एग्जाम सेंटर ऑल इंडिया में रखे गए, जैसे कि मैंने यहाँ पर वो डाल दिया, जबलपुर पहले यहाँ पर डाल दिया। उसके बाद सेकंड एग्जाम सेंटर अपने अकॉर्डिंग आप डाल देंगे, जैसे कि बठिंडा भी दे रखा है। यहाँ पर सभी एग्जाम सेंटर आपको दिए गए हैं तो अपने अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। ऑल इंडिया में एग्जाम सेंटर इन, इनके जो हो रखे गए हैं तो यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग आप डाल डाल देंगे। जैसे कि मैंने उसके बाद यहाँ से का कानपुर डाल दिया है तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको पांच एग्जाम सेंटर डालने हैं तो अपने अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं जो भी एग्जाम सेंटर लेना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर जैसे एग्जाम सेंटर आप फिलअप करेंगे उसके बाद आपकी पोस्टिंग है जो यहाँ पर आपको डालनी है। पहले पोस्टिंग आप कहाँ पर लेना चाहते हैं, जैसे मैंने नॉर्थ डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग आपको डालना है जहाँ जहाँ पर आप अपनी जो जॉब है वो लेना चाहते हैं पहले वो आपको फिलअप कर देना है। सभी आपको यहाँ पर डालने होंगे तो अपने अकॉर्डिंग आप डाल देना सभी को आपको नहीं। जैसे ही सभी को आप फिलअप करेंगे उसके बाद यहाँ से आपको जो है नीचे आना है, यहाँ पर टर्म्स को एक्सेप्ट कर लेंगे आप। उसके बाद यहाँ पर अपना प्लेस डाल देंगे जो भी है। उसके बाद इंटर ये यहाँ पर आपको डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको प्रीव्यू एंड सबमिट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। देखो उसके बाद प्रीव्यू के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके फॉर्म का आपको प्रीव्यू दिखा देगा, जैसे कि इस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया, आपका फोटो, नाम, डेट ऑफ बर्थ सभी डिटेल आपको दिखा देगा, आपकी क्वालिफिकेशन, उसके बाद आपकी जो भी आपने पोस्टिंग डाली हो डाल दिखा देगा। उसके बाद सिग्नेचर, उसके बाद प्रिंट के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको प्रिंट आउट निकालने हैं। ऐसे अपना ऑनलाइन फॉर्म आपको फिलअप करना है बिना किसी गलती के।